हेलो स्टूडेंट, कैसे आप? I hope आप सभी अच्छे हो। प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे कक्षा चार के हिंदी के पार्ट एक को। इस पार्ट का नाम है बच्चों प्रार्थना। तो इससे पहले हम इस पार्ट को अच्छे से समझ चुके हैं बच्चों। अब हम इस पार्ट के प्रश्नोत्तर व अभ्यास को देखेंगे। तो बिल्कुल भी देर ना करते हुए बच्चों चलते हैं इस पार्ट के प्रश्नोत्तरों की तरफ। तो जो बच्चों इस पार्ट को हमने पहले ही समझ लिया, आप उसे अच्छे से पहले समझ लीजिएगा, फिर उसके बाद इसके प्रश्नोत्तर व अभ्यास करिएगा तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएंगे। जैसे कि यहाँ पे पहले दिया है शब्दार्थ। तो ये शब्दार्थ जो होते हैं बच्चों वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, तो हमें इन्हें अच्छे से समझना बहुत ज़रूरी है। तो देख लेते हैं, पहला जो शब्द शब्दार्थ है वो है उपकार। उपकार का यहाँ पे जो अर्थ होता है वो होता है भलाई, ठीक। तो इसे आपको अच्छे से याद कर लेना है। उपकार का अर्थ क्या होता है? भलाई। दूसरे पे हम चलें मातृभूमि। तो मातृभूमि का अर्थ होता है जन्मभूमि, यानी ऐसी भूमि जहाँ पर हम जन्म लेते हैं उसे हम मातृभूमि बोलते हैं। जैसे भारत हमारी मातृभूमि है क्योंकि यहाँ पर हमने जन्म लिया है, ठीक है। यदि कोई व्यक्ति बाहर से आता है तो भारत उसकी मातृभूमि नहीं होगी, ठीक। योग्य, योग्य का मीन्स होता है लायक, ठीक। तो जैसा कि हमें इस कविता में बताया भी है क्या, जो बच्चा है वो प्रभु से, ईश्वर से प्रार्थना करता है कि हे प्रभु मुझे इतना बल दो कि मुझे इस भारत के लायक बन जाऊं, यानी योग्य बन जाऊं। अगला है अन्न। अन्न का अर्थ होता है अनाज। अनाज बच्चों ऐसे खाद्यान्न पदार्थ होते हैं जैसे कि गेहूं, चावल, बाजरा, ज्वार इत्यादि, ये सब किस में आते हैं? अनाज में आते हैं, ठीक। अगला है बल। बल का अर्थ होता है शक्ति और ताकत, ठीक। जैसे कि हम देखें कि हमें ना कितने कितने किलो वजन उठा सकते हैं, तो वो हमारा किससे होगा? बल से होगा। हमें कितनी शक्ति है या फिर ताकत है, ठीक, उसे हम क्या बोलते हैं? बल बोलते हैं। अगला है पवन। पवन का अर्थ होता है हवा या वायु, ठीक। हवा या वायु को हम पवन भी बोलते हैं, ठीक। इस तरीके से हम इन शब्दार्थों को अच्छे से याद कर लेंगे। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक। हम इसे छोड़ के चले जाते हैं, लेकिन ना इन्हें हमें अच्छे से याद करना है। अगले देख लेते हैं बच्चों, जो अगला जो आपका टॉपिक है वो है बोध प्रश्न। इसमें जो प्रश्न दिए हैं, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो इन प्रश्न उत्तरों को हम देख लेते हैं। अब बच्चों हम इस कविता के प्रश्न उत्तरों की तरफ आ गए हैं। तो इस कविता का जो प्रश्न क्रमांक एक है वो है, इस कविता में कवि किसका उपकार मान रहा है। तो जैसा कि हमने देखा था इस कविता में कि जो बच्चा था या फिर जो कवि है वो प्रभु यानी ईश्वर का उपकार मान रहा है, ठीक। वो उपकार क्यों मान रहा है? क्योंकि जो प्रभु प्रभु हैं या फिर ईश्वर हैं, उन्होंने कवि को इस देश, प्यारे से देश भारत में जन्म दिया है, इसलिए वो कवि प्रभु या ईश्वर का उपकार मान रहा है। तो इस प्रश्न का हम उत्तर लिखेंगे, इस कविता में कवि प्रभु का उपकार मान रहा है। प्रभु का अर्थ होता है भगवान या फिर ईश्वर, ठीक। जो प्रश्न क्रमांक दो है वो है, कवि किसके योग्य बनना चाहता है? तो कवि अपने प्यारे भारत देश के योग्य बनना चाहता है, यानी अपने देश के योग्य बनना चाहता है। देश के योग्य इसलिए बनना चाहता है क्योंकि इस देश ने कवि को बहुत कुछ दिया, क्योंकि कवि इसी देश में पलता है, यहाँ के जल का, वायु का, अन्न का, मिट्टी आदि का प्रयोग करके वो पलता है और इस बात का उस पर उपकार है, इसलिए वो कवि भारत देश के योग्य बनना चाहता है। तो यहाँ पर हम बच्चों इस प्रश्न का उत्तर लिखेंगे, कवि भारत के योग्य बनना चाहता है। योग्य का अर्थ हम समझ ही चुके हैं पहले, लायक, ठीक है। इतना लायक बनना चाहता है कि वो इस भारत देश के कुछ ना कुछ काम आए, ठीक। यानी जो भारत के जो प्रकृति है, पशु हैं, मनुष्य हैं, इनके सुख को अपना सुख माने, इनके दुख को अपना दुख माने। अगर कोई इनमें से दुखी है तो उनकी वो मदद भी कर सके, ठीक। प्रश्न क्रमांक तीन है, ये है कवि किन किन को अपना सगा मानना चाहता है। तो कवि बच्चों प्रकृति, मनुष्य, पशु, इन सभी को अपना सगा मानना चाहता है, यानी इस पूरे देश को अपना सगा मानना चाहता है, ठीक है, क्योंकि वो भारत का ही वासी है, भारत उसकी मातृभूमि है, इसलिए। तो इस प्रश्न का उत्तर आप लिखेंगे, कवि मातृभूमि के प्रकृति, पुरुष, पशु पशु को अपना सगा मानना चाहता है। प्रकृति, तो प्रकृति बच्चों, प्रकृति में सभी चीज़ें आ जाती हैं, जैसे पर्वत हैं, पहाड़ हैं, और ये मैदान हैं, वृक्ष हैं, नदियां हैं, तालाब हैं, ये सारी चीज़ें प्रकृति में आ जाती हैं, ठीक है। और पुरुष, पुरुष में भारत के मनुष्य आ जाते हैं, ठीक है। और पशु, जितने भी पशु पक्षी हैं वो सभी इसमें आ जाते हैं, यानी संपूर्ण भारत को वो अपना सगा मानना चाहता है। जैसे हमारा सगा भाई होता है या फिर सगा मा, सगा माता पिता होते हैं, अगर उनको कुछ दुख होता है तो हमें भी दुख होता है, ठीक है। इसी प्रकार से कवि को भी अगर इन सब में से किसी को भी दुख हो तो कवि को भी दुख होगा, क्योंकि ये जो कवि है वो इन सबको अपना सगा मानता है। प्रश्न क्रमांक चार है, वो है कवि किसके सपनों को पूरा करना चाहता है। तो कवि महात्मा गांधी यानी बापू के सपनों को पूरा करना चाहता है, क्योंकि जो बापू थे उनका ये सपना था कि हमारा जो भारत देश है वो एक महान देश बने, इस विश्व में महानतम ऊंचाइयों तक पहुंचे। तो इस बात के सपनों को, मतलब बापू के सपनों को पूरा करना चाहता है, ठीक। तो इसका उत्तर हम लिखेंगे कवि बापू के सपनों को पूरा करना चाहता है। तो बापू कौन है बच्चों? महात्मा गांधी जी, ठीक है। तो इस तरीके से हम इन प्रश्नों को, प्रश्नोत्तरों को कर सकते हैं। अब चलते हैं बच्चों अगले अभ्यास की ओर। अब बच्चों जो प्रश्न क्रमांक दो है वो है खाली स्थान भरिए। तो यहाँ पर हमें कुछ खाली स्थान दिए हैं, वो कविता की पंक्तियों के आधार पर उन्हें भरना है। तो देख लेते हैं बच्चों, जो पहला खाली स्थान है, रिक्त स्थान है, वो है प्रभु तेरा डैश की मैं भारत में रहता हूँ। तो जैसा कि हमने कविता को पढ़ा था बच्चों, वहाँ पर एक पंक्ति थी प्रभु तेरा उपकार की मैं भारत में रहता हूँ। तो यहाँ पर रिक्त स्थान में आ जाएगा उपकार, ठीक। उपकार का मैंने आपको अर्थ बताया था बच्चों, उपकार का अर्थ होता है एहसान, ठीक। उपकार का अर्थ होता है एहसान।
जो दूसरा वाला रिक्त स्थान है वो है रिक्त स्थान की प्रकृति पुरुष पशु सबको अपना सगा गिनूं, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चों आएगा मातृभूमि की प्रकृति पुरुष पशु सबको अपना सगा गिनूं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे मातृभूमि, मातृभूमि, ठीक है, मातृभूमि आ जाएगा। तीसरा जो रिक्त स्थान है वो है भारत के जल डैश अन्न माटी में पलता हूँ। तो भारत के जल पवन अन्न माटी में पलता हूँ, तो यहाँ पे आ जाएगा पवन, पवन, ठीक। इस तरीके से ये रिक्त स्थान वाले प्रश्न भी हमारा पूर्ण होता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। जो बच्चों अगला प्रश्न है वो है हम्म निम्नलिखित पंक्तियों के भाव लिखिए। तो यहाँ पर कुछ हमें पंक्तियाँ दी हैं जिससे इनका दुख अपना दुख मानूं, इनके सुख को सुख अपना, ठीक। और दूसरी जो पंक्ति है मेरी मातृभूमि है भारत, मैं भारत के योग्य बनूं। इन पंक्तियों का जो कवि ने लिखी है इन पंक्तियों को, उसके पीछे क्या भाव है उसका लिखने का, तो उस भाव को हमें इस प्रश्न के उत्तर में लिखना है। तो बच्चों जो प्रश्न क्रमांक तीन था उसमें हमें भाव स्पष्ट करने थे। तो जो पहली पंक्ति है वो है इनका दुख अपना दुख मानूं, इस इनके दुख को सुख अपना। तो जो भी भारत की चीज़ें हैं, ठीक है, तो उनके दुख को मैं अपना मानूं और उनका जो सुख है उसे भी अपना मानूं, ठीक, यानी उनके दुख सुख में हमेशा उनके साथ रहूं, कवि का ये भाव है यहाँ पर। तो आपको इस प्रश्न का उत्तर लिखना है। कवि कहता है, यहाँ पे बच्चों ये कवि गलत हो गया है, ठीक है, आप इसे सही करके लिख लीजिएगा। कवि कहता है कि मानव और पशुओं को अपना सदा मानकर उनका सुख दुख का ध्यान रखूं, ठीक है, यानी जो मानव है पशु हैं सदा मैं उन्हें अपना मानूं और उनके सुख दुख में हमेशा उनके साथ रहूं। या ऐसा ना हो कि सुख में तो मैं उनके साथ हूं लेकिन दुख में उनके साथ नहीं रहूं, मुझे दुख में ही दुख में भी बराबरी से उनके साथ में रहना है, ठीक। जो प्रश्न क्रमांक दो है वो है मेरी मातृभूमि है भारत, मैं भारत के योग्य बनूं। तो कवि जो है वो कहते हैं कि जो भारत है वो मेरी मातृभूमि है। मातृभूमि क्यों है? क्योंकि इसमें भारत देश में उन्होंने जन्म लिया है और मैं भारत के योग्य बनूं, मतलब मैं इतना योग्य बनूं कि मैं भारत के कुछ ना कुछ काम आ सकूं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको उत्तर लिखना है। कवि कहता है कि भारत की धरती पर हमारा जन्म हुआ है तो हम इसके काम आए और इसके योग्य बने। योग्य, ये योग्य इस तरीके से लिखेंगे। कुछ कुछ मिस्टेक हो गई है बच्चों, ठीक। तो अब चलते हैं बच्चों अगले प्रश्न की ओर। अब बच्चों हम आ गए हैं इस पाठ के भाषा अध्ययन वाले अभ्यास पर। तो यहाँ पर जो इसका प्रश्न क्रमांक एक है वो है निम्नलिखित शब्दों का वाक्य प्रयोग कीजिए। यहाँ पे हमें कुछ शब्द दिए हैं जैसे उपकार, सपना, मातृभूमि, पवन, माटी। तो इन शब्दों का प्रयोग करते हुए हमें एक वाक्य बनाना है। वाक्य ऐसा बनाना है जिनमें इन शब्दों का प्रयोग हुआ हो। जैसे पहला शब्द है उपकार, तो इसका हमें एक वाक्य बनाना है। मेरे पिताजी का मुझ पर उपकार है। मेरे पिताजी का पिताजी का मुझ पर पर उपकार है, उपकार है, ठीक है, ये हमने वाक्य बना दिया है। तो यहाँ पे देखा हमने इस वाक्य में उपकार शब्द का प्रयोग किया है। इसी तरीके से दूसरा है सपना। तो मेरा डॉक्टर बनने का सपना है, ठीक है, ऐसे इस तरीके से वाक्य बना सकते हैं। तो ये वाक्य बना देते हैं, मेरा डॉक्टर बनने का सपना है, ठीक, ये बन गया वाक्य। अगला है मातृभूमि। तो ये बना सकते हैं, भारत मेरी मातृभूमि है, भारत मेरी मातृभूमि है, मातृ सॉरी मातृभूमि है। नेक्स्ट जो है वो है पवन। तो पवन, पवन के लिए बना सकते हैं हम आ, सुबह के समय पवन चलती है, ऐसे करके बना सकते हैं, सुबह के समय पवन चलती है। सुबह का समय, सुबह के समय ठंडी पवन चलती है, ऐसे लगते हैं, समय ठंडी पवन चलती है। तो इन प्रश्नों में बच्चों कोई भी वाक्य फिक्स नहीं होता, हमारे दिमाग में जो भी वाक्य बन रहा है बस उस वाक्य में उस शब्द का प्रयोग किया गया हो, तो ऐसा हमें वाक्य लेना है, ठीक। जैसे यहाँ पर हमने पवन को ले लिया है, ठीक है। माटी, तो मेरे गांव की माटी बहुत अच्छी है, खेती के लिए बहुत अच्छी है, ऐसे कर लेते हैं, मेरे गांव की माटी, गांव की माटी। अब इसमें लिख देते हैं सरसों की, सरसों की खेती के लिए, खेती के लिए, के लिए अच्छी है, ठीक है, अच्छी है। इस तरीके से हम वाक्य बना सकते हैं, ठीक। आप भी अपनी मर्जी से कुछ भी वाक्य बना सकते हैं, जो बहुत सिंपल और इजी वाक्य अपने आपके दिमाग में आ रहे हों तो आप उस हिसाब से बना लीजिएगा। ये प्रश्न रटने वाले नहीं होते बच्चों, ठीक, इन्हें हमें अपनी समझ से करना होता है। अब चल देख लेते हैं बच्चों, अगले जो अभ्यास है भाषा अध्ययन का जो अगला प्रश्न है वो है प्रश्न क्रमांक दो। ये है समान अर्थ वाले शब्दों की जोड़ी बनाइए जिनका अर्थ समान है, ठीक है, यानी एक ही शब्द को हम दो अलग अलग रूपों में, यानी कि पर्यायवाची जो शब्द हैं वो दिए हमें। जैसे आँख, आँख को हम नयन भी बोलते हैं, तो इन्होंने आँख से नयन को मिला लिया है, ठीक है। प्रभु, प्रभु हमेशा ही मैं बोलता रहा कि प्रभु ईश्वर को बोलते हैं, ठीक, तो यहाँ पर हम प्रभु को ईश्वर से मिला देते हैं। पवन, पवन क्या होती है, वायु होती है, ठीक है, तो पवन को हम वायु से मिला देते हैं। सुबह, सुबह को हम प्रातः भी बोलते हैं, ठीक, तो सुबह को हम प्रातः से मिला देते हैं। और जल, जल क्या होता है, पानी होता है, तो जल को हम पानी से मिलाते हैं।
अगर हमें पर्यायवाची शब्द याद हैं तो हम इस प्रश्न के उत्तर को आसानी से कर सकते हैं। अब देख लेते हैं बच्चों, जो अगली प्रश्नावली है उसे देख लेते हैं। हम्म, जो प्रश्न क्रमांक तीन है वो है निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द छांटकर लिखिए। विलोम शब्द हमें पता है बच्चों, जो उल्टे शब्द होते हैं, जैसे रात का दिन, सुबह का शाम, उल्टे शब्द होते हैं, उन्हें हम विलोम शब्द कहते हैं। तो यहाँ पर हमें कुछ शब्द दिए हैं, जैसे कि अपना, सुख, सुबह, योग्य, ठीक है। तो यहाँ पर उनके विलोम शब्द दिए हैं, तो यहाँ से छांटकर हमें यहाँ लिखना है उन शब्दों के आगे। जैसे अपना, अपना का जो विलोम, विलोम होता है वो होता है पराया, ठीक। तो यहाँ पे हम लिख देंगे पराया, ठीक। इसे ऐसे भी देख सकते हैं, जो हमारा भाई है, खास भाई है, वो अपना है, ठीक है, और कोई दूसरा लड़का है वो हमारा पराया है, ठीक है। तो अपना पराया। सुख, सुख का विलोम हो जाता है ये दुख, तो यहाँ पर हम लिख देंगे दुख, ठीक। सुबह, सुबह का आ जाएगा शाम, ठीक, सुबह का हो जाएगा शाम। योग्य, योग्य का हो जाएगा अयोग्य, ठीक, अयोग्य। योग्य का अर्थ तो हमने पढ़ ही लिया था पहले ही शब्दार्थ में। योग्य मीन्स होता है लायक और अयोग्य मीन्स होता है नालायक, जो लायक ना हो, ठीक, उसे हम अयोग्य बोलते हैं। अब देखते हैं बच्चों अगला प्रश्न क्या है। हम्म, तो यहाँ पे दिया है योग्यता विस्तार, तो इसे देख लेते हैं। मातृभूमि का महत्व बताने वाली अन्य कविताओं को ढूंढकर कक्षा में सुनाइए। तो जिन कविताओं से हमें मातृभूमि के महत्व का पता चलता है, उनके हमारी मातृभूमि के इम्पोर्टेंस का पता चलता है, तो ऐसी कविताएं और ढूंढिए और उसे याद कर लीजिए, ज़्यादा बेहतर रहेगा। और अगला है, इस कविता को प्रार्थना के समय सामूहिक रूप से गाइए। तो आपकी स्कूल में जब प्रार्थना हो रही हो तो वहाँ पर इस कविता को आप सामूहिक रूप से मतलब ग्रुप में गा सकते हैं, ठीक। तो बच्चों इसी प्रश्न के उत्तर के साथ हमारी ये वीडियो कंप्लीट होती है। I think ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। आपसे मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।